आज जो सदन में बड़ा दुल्भागेपून है एक अती महतपून विशे जिससे देश के युवाओं का करोडों युवाओं का भविशे जुड़ा हुआ है नीट के में पेपर लिग का मुद्दा राहूल गान्दी जी ने जिस रूप से शालिंता से उठाया और कहा कि इस जलगत राद्मी से उपर उबढ़ उठकर पूरे सदन का इंडिस्ट्री कौन बने इस बात की मांग जो उन्हों ने करी तो तुरंत उस उनके प्रस्ताव को ना सिर्फ वस्विकार किया गया लेकिन उनके माइक को वो जो बोली रहे थे तो माइक को स्विच आफ कर दिया ग नहीं है इस बात को लेकर मैं समझता हूं पूरा इंडिया घडबंदन प्रसंपून विपक्ष इस बात को लेकर रोश में आया और हम आज यही मांग करते हैं सरकार से दुबारा कि इस बुद्धे पर तुरंत चर्चा हो और जिम्मेदारी धर्मेंदर प्रदान जी ले आज जो सदन में बड़ा दुल्भागेपून है एक अती महतपून विशे जिससे देश के युवाओं का करोडों युवाओं का भविशे जुड़ा हुआ है नीट के में पेपर लिग का मुद्धा राहुल गान्दी जी ने जिस रूप से शालिंता से उठाया और खा कि इ जो बोली रहे थे तो माइक को स्विच ओफ कर दिया है यह अच्छी परंपरा नहीं है नेता विपक्ष को अपनी बात रखने का पूरा अधिकार है उसके बाद दो निर्णे उस पर लिया जाए लेकिन उनकी बात के बीच में माइक स्विच ओफ करना एक अच्छी संसेदि अच्छा हो और जिम्मेदारी धर्मेंदर प्रणंजी ले अङीड़ा तो साविट हो गया कि यह पेपर लिक हुआ था नीटके उतिहां का ईपर लिक सक्कार और सबसे आदें बहुत हर्याना में हो निय को जिम्मेदारी धर्मेंदर प्रणंजी ले सब्स्प्रय sharks लराई व मेत्पून विशे जिससे देश के युवाओं का करोडों युवाओं का भविशे जुड़ा हुआ है नीट के में पेपर लिग का मुद्दा राहुल गांदी जी ने इस रूप से शालिंता से उठाया और खा कि इस पे जलगत रादमी से उपर बढ़ उठकर पूरे सदन का इ यह अच्छी परंपरा नहीं है नेता विपक्ष को अपनी बात रखने का पूरा अधिकार है उसके बाद निर्णे उस पर लिया जाए देकिनों की बात के बीच में माइक स्विच आफ करना एक अच्छी संसेदिय परंपरा नहीं है इस बात को लेकर मैं समझता हूँ पूर दहरमेंदर प्रधान जी लिया अब तो सावित हु गया कि यगए फेबर लीड हुआ था नीट के उतिहानगी पर लिग सरकार है और सबसे आधा पेपर लिग तो घर्याना में ही हो रिए तो जिंबेदार्य धर्मेंदर परतान जी लिए सरकार लिए झाल